आप सभी लोग स्क्रीन में देख रहे होंगे, दरअसल ये जो है ज़ीरो वैली का जो है वीडियोस है। और अगर ज़ीरो को जानना है तो आप सभी को अभी के वक्त जो है जाना चाहिए। अभी के समय ज़ीरो बहुत खूबसूरत दिखता है, क्योंकि धान जो है पक चुका है और धान का खताई का समय है। धान कताई के साथ साथ ज़ीरो को इसीलिए भी जाने जाते हैं, धान के खेतों में जो है मछली को पालना। और मछली को पूरा ले चुका है, लेकिन अभी धान का कताई चल रहा है और हमने भी कोशिश किया है कि ज़ीरो में किस प्रकार से धान की खताई होती है उसमें हम खुद जा करके देखें। साथ ही साथ मछली कैसे पालते हैं और मछली को किस प्रकार पकड़ा जाता है अभी के समय में उसको भी हमने देखा है। ज़ीरो के लोग बहुत मेहनती है और मेहनत के साथ अपने ज़िंदगी को बसर करते हैं। और आपको ये भी जानकारी के लिए बता दूं, ज़ीरो में ही होंग नाम का एक बस्ती है जो कि एशिया में सेकेंड लार्जेस्ट बस्ती के नाम में जो है अंकित है। और आप सभी को ये भी जानकारी के लिए बता दूं, कल 2 अक्टूबर था। 2 अक्टूबर अर्थात Mahatma Gandhi का जयंती। Mahatma Gandhi के जयंती को धूमधाम के साथ मनाया जाता है। खासकर हिंदुस्तान में Mahatma Gandhi को कल के दिन बहुत आदर के साथ जो है याद किया जाता है, क्योंकि Mahatma Gandhi लोगों को अहिंसा के पथ पर चलना सिखाया था। और इस कार्यक्रम को बहुत खूबसूरत से पूरे हिंदुस्तान में जो है कल मनाया गया। कल के दिन अगर ज़ीरो में अगर सबसे खूबसूरत कार्यक्रम हुआ है तो Mahatma Gandhi सेंटर का उद्घाटन करना। और ये भी उद्घाटन किसने किया? Mahatma Gandhi के granddaughter तारा गांधी। दरअसल हेल्पिंग हैंड एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि एनजीओ है, जिसका अध्यक्ष जो है रॉबिन हिबू है। हेल्पिंग हैंड के बारे में आप सभी को बताना जरूरी नहीं है, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं कि हेल्पिंग हैंड आज के समय में किस किस प्रकार से जो है लोगों की से, सेवा कर रहे हैं और किस प्रकार से लोगों की मदद कर रहे हैं। आप सभी लोग हेल्पिंग हैंड के बारे में जानते हैं। दूसरी बात अगर हम कहेंगे, रॉबिन हिबू जो कि अरुणाचल प्रदेश का पहला आईपीएस ऑफिसर है और अभी जो है मौजूदा समय में दिल्ली पुलिस में स्पेशल कमिश्नर के तौर पर कार्यरत है। लेकिन आपको बता दूं, रॉबिन हिबू ने जो है Mahatma Gandhi सेंटर के लिए होंग में स्थित अपने जमीन को जो है Mahatma Gandhi के नाम पर जो है दान दिया है, ताकि हर काम वहां पर Mahatma Gandhi के विचार को लेकर के, सोच को लेकर के लोगों तक पहुंचाने के लिए उसमें एक्टिविटी सेंटर और एग्जीबिशन सेंटर और अलग-अलग प्रकार के कार्यक्रम चलाया जा सके। इसीलिए रॉबिन हिबू ने होंग में अपने जमीन को जो है Mahatma Gandhi के नाम पर डोनेट किया है। और आने वाला समय में यही जमीन और यही सेंटर जो है हमारे बच्चों को बहुत फायदेमंद साबित होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर अलग-अलग एक्टिविटीज, अलग-अलग कार्यक्रम की जा रही है। कल जो है इसका जो है उद्घाटन अर्थात Mahatma Gandhi सेंटर को उद्घाटन किया गया, जो कि तारा गांधी भट्टाचार्य जी के हाथों से किया गया और Mahatma Gandhi का granddaughter है। लेकिन इस कार्यक्रम में कौन-कौन से एक्टिविटी सेंटर को उद्घाटन किया गया आपको बताना बहुत जरूरी है। सबसे पहले आपको बता दूं, Mahatma Gandhi सेंटर को उद्घाटन किया गया। दरअसल Mahatma Gandhi सेंटर में जो है वो सारा कामकाज होगा जो Mahatma Gandhi एक समय सोचते थे, अपने राष्ट्र के लिए सोचते थे, अपने युवाओं के लिए सोचते थे और अपने जनता के लिए सोचते थे। उस काम को करने के लिए एक सेंटर का उद्घाटन कल किया गया। दूसरा जो है Mahatma Gandhi मूर्ति का जो है कल अनावरण किया गया। ये भी Mahatma Gandhi के granddaughter के हाथों से किया गया है और ये बहुत खूबसूरत है। तीसरा अगर हम लोग कहेंगे यहाँ पर Mahatma Gandhi पुस्तकालय अर्थात Mahatma Gandhi लाइब्रेरी का जो है उद्घाटन किया गया और इसमें इस लाइब्रेरी में आपको वो सारे पुस्तकें मिल जाएंगे जो Mahatma Gandhi से जुड़ी हुई और अलग-अलग पुस्तकें भी आपको मिलेंगे जो आने वाला समय में जीरो के ही लोग नहीं, अलग-अलग जनजाति के लोग भी यहाँ पर आकर के पढ़ाई कर सकते हैं, क्योंकि आपको यहाँ पर ऐसे पुस्तकें उपलब्ध होगी जो आपके ज़िंदगी को जो है आने वाला समय में बहुत काम आने वाला है। तो जितने भी जो लोग इस न्यूज़ को देख रहे हैं, अगर आपके पास कभी दिन फुर्सत हो तो आप जा करके Mahatma Gandhi सेंटर को विजिट कर सकते हैं। खासकर लाइब्रेरी को आप देख सकते हैं जिसमें आपके लिए जो है बहुत खूबसूरत पुस्तकें रखी हुई हैं, खास करके जो Mahatma Gandhi के ज़िंदगी से जुड़ी हुई और अलग-अलग विषयों का जो है पुस्तक आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। हम लोग छोटा जब बात करेंगे, यहाँ पर छोटा जो है सबसे खूबसूरत जो है कल किया गया वो जो है डिजिटल, जो आप कहेंगे कि डिजिटल करियर गाइडलाइन सेंटर एक है, यहाँ पर खोला गया। और आपको अगर यहाँ जा करके पूछताछ करना है तो आपको उस सेंटर में जो है वो सारे लोग मिल जाएंगे जो आपको इसके ऊपर जो है गाइडेंस, गाइड बताएंगे और आपको ये किस प्रकार इसको उपयोग करना है ये आपको आने वाला समय में बताने वाले हैं। पांचवा अगर हम लोग बात करेंगे जो कि चिल्ड्रन एक्टिविटी सेंटर, और अभी के समय में क्या होता है कि हमारे बच्चे जो है मोबाइल फ़ोन में या फिर अलग गलत काम में जो है व्यस्त रहते हैं, तो उनको कहीं ना कहीं यहाँ पर Mahatma Gandhi के सोच को लाने के लिए या फिर आगे की पढ़ाई किस प्रकार बच्चे करें तो उसके लिए एक जो है चिल्ड्रन एक्टिविटी सेंटर एक उद्घाटन किया गया, जो कि आने वाला समय में खास करके जीरो वैली के जितने भी बच्चे हैं ना उसके लिए ये बहुत उपयोगी साबित होने वाला है। अगला हम लोग चलेंगे तो छठा हम लोग चलेंगे परमर जो है परमर सेल्स हब का उद्घाटन किया गया। ये परमर हब जो ये परमर सेल्स हब जो है आने वाला समय में क्या करेंगे कि जीरो में जो लोग परमर्स हैं उनका अगर उत्पादन होता है तो उसके उत्पादन को जो है यहाँ ला करके बेच सकते हैं, या फिर उनके प्रोडक्ट को जो है यहाँ रख करके आप बेच सकते हैं, या फिर वहाँ से बनाकर जो है आप दूसरे जगह में भी निर्यात कर सकते हैं। ये बहुत खूबसूरत है, क्योंकि ज़ीरो को इसीलिए भी जाना, जाने जाते हैं। हमने शुरू में कहा कि ये खेती बाड़ी करने के लिए जाने जाते हैं। तो अलग अलग जैसे कि कीवी कीवी का जो फ़ार्मिंग होता है या फिर धान का होता है अलग अलग चीज़ों का फ़ार्मिंग होता है, ये ज़ीरो में खास तरीके से चलता है। तो आने वाला समय में यही सेंटर जो है, जितने भी जो किसान है, जितने भी जो फार्मर्स है ना, उनका जो है प्रोडक्ट को जो है बेचने और यहाँ से निर्यात करने में आने वाला समय में यही फार्मर सेल्स हब जो है उपयोगी साबित करेगी। तो ये एक तरफ़ से बहुत खूबसूरत है। अगला हम लोग चलेंगे, ये और एक उद्घाटन किया गया जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। सिटीजन जो सर्विस सेंटर है, सिटीजन सर्विस सेंटर ये ये बताता है कि अगर आने वाला समय में अगर आपको यहाँ पर जा करके जो सिटीजन सर्विस सेंटर में जो है लाभ उठाना है या फिर कुछ आपको पूछताछ करना है, जैसे कि आधार कार्ड हो गया, वोटर कार्ड हो गया, अलग अलग जो आधार कार्ड, वोटर कार्ड हो गया, जितना भी जो लिंक होता है ना, बाहर में तो पैसा लिया जाता है, साइबर में या फिर पैसा लिया जाता है। आपको यहाँ पर जो है फ्री ऑफ़ कॉस्ट जो है आप यहाँ पर आधार कार्ड, पैन कार्ड जो भी उसमें गड़बड़ी होता है या फिर उसका लिंक करना हो, आप यहाँ से फ़ायदा उठा सकता है। निश, मतलब निःशुल्क बिना पैसे के आप यहाँ जा करके आप वहाँ के लोगों से संपर्क करके यहाँ पर जो है सिटीजन सर्विस सेंटर को जो है आप उपयोग यानी लाभ उठा सकते हैं। आता अगर हम लोग बात करेंगे यहाँ पर जो है life and works of Mahatma Gandhi exhibition, यानी Mahatma Gandhi ने कितना अपने अपने जीवन में जब से उन्होंने होश संभाला अपने देश के लिए, उस समय कितना काम किया गया, किस प्रकार से उन्होंने किया जो देश के स्वतंत्रता के लिए, या फिर हम लोग ये कि अहिंसा हो गया, फिर जितना भी जो कार्यक्रम उन्होंने अपने दौर में और अपने समय में किया था, उसका जो है काम को जो है एक एग्जीबिशन तौर पर जो है रखा गया था, जो कि बहुत खूबसूरत दिखाता है कि किस प्रकार Mahatma Gandhi अपने ज़िंदगी में क्या क्या काम किया, कैसे किया और लोगों को किस प्रकार से आगे लेके चले, इसको जो है एक एग्जीबिशन सेंटर के तौर पर कल जो है उद्घाटन किया गया, जो कि बहुत खूबसूरत रहा। और ये कार्यक्रम काबिल तारीफ है क्योंकि एक ऐसे याद दिलाता है कि Mahatma Gandhi कैसे थे और उन्होंने राष्ट्र के लिए क्या किया, ये सब चीज़ जो है आपको यहाँ पर एक झलक मिल जाएगा। तो आप यहाँ आ करके यहाँ लाभ उठा सकते हैं, किस प्रकार Mahatma Gandhi की ज़िंदगी को जानना है या फिर उनके जीवनी को जानना है, यहाँ आ सकते हैं। और दूसरा सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट जो है, सबसे अच्छा महत्वपूर्ण जो है काम जो है ज़ीरो में कल जो है किया गया, जो कि हेल्पिंग हैंड के तरफ से किया गया, वो है pride of Ziro award. Pride of Ziro award का जो है दिया गया, क्योंकि ये उस चीज़ को दर्शाता है कि ज़ीरो वैली में, खासकर आपातानी कम्युनिटी में, आपातानी जनजाति में जो है ज़ीरो को लेकर के, ज़ीरो को जिन्होंने आगे बढ़ाया, चाहे वो राजनीति हो, चाहे वो बिजनेस हो, चाहे वो समाज सेवी हो, चाहे वो अलग अलग कल्चरल एक्टिविटीज़ हो, जिस फील्ड में जिन्होंने बेहतर काम किया है, जिन्होंने जीरो का नाम को आगे लेके आया है और जिनके वजह से जीरो को आज लोग जानते हैं, इसका अवार्ड भी कल जो है हेल्पिंग हैंड ने नौ लोगों को नवाजा गया। गया। इसका मतलब ये है कि इन्होंने जीरो के उन्नति के लिए, जीरो के विकास के लिए ऐसे काम किया होगा जिस कारण से लगा कि इन तमाम लोगों को जो है गोल्ड मेडल से जो है पुरस्कृत किया गया। Mahatma Gandhi के रास्ते पर चलते हुए, Mahatma Gandhi के आदर्शों को पालन करते हुए किस प्रकार से रोबिन हिबू जो है आगे बढ़ रहा है, ये अपने आप को दर्शाता है। और हम सभी को भी ऐसे चीज़ों को हमेशा अपना ज़िंदगी में अपनाना चाहिए जो अच्छा होता है। Mahatma Gandhi के कदमों पर चलते हुए, उनके अहिंसा को पालन करते हुए रोबिन हिबू जिस प्रकार से हेल्पिंग हैंड चला रहे हैं और जिस प्रकार से आने वाला समय में जीरो के लोगों को, खासकर आपातानी जनजाति और अरुणाचल के पूरे जनजातियों के लिए किस प्रकार से Mahatma Gandhi का जो सेंटर जो है हमारे लिए उपयोगी साबित होने वाला है, ये अपने आप में ये दर्शाता है। मैं ये उम्मीद करता हूँ अरुणाचल प्रदेश के तमाम जनजाति के लोग, अरुणाचल प्रदेश में जितने भी लोग रहते हैं, जीरो जरूर जाएंगे, उसके बाद Hong Village में जा करके जो है इस अर्थात Mahatma Gandhi सेंटर को विजिट करेंगे, ऐसे मैं उम्मीद करता हूँ, क्योंकि ये बहुत ही खूबसूरत सेंटर है जहाँ पर आपको Mahatma Gandhi के हर चीज़ आपको देखने मिल जाएंगे। दर्शकों, आप देखते रहिए अरुणभूमि, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। नमस्कार।